मेहनी सेरिमनी में जूम कर नाचते दिखी कैटरीना आपने देखी ये वाइरल हो रही तस्वीरे विकी काशल और केटरीना कैफ साथ से 9 डिसमबर के बीच राजस्तान में शादी करने वाले हैं आज केटरीना की मेहनी सेरिमनी है जिसमें शरीक होने के लिए बॉलिवूड की कई दिखज़ हस्तियां जैपूर पहुँच चुकी है खुद विकी और केटरीना भी बीती शाम क पर स्पोट्ट किये गए गोई कैटरीना कैफ और की君 कौसल के होटेल में पहुंचते ही मानेज्मेंट ने उनका जोड़दार स्वाकत किया केटरीना कैफ जैसे ही होटेल पहुँची जम कर आतिश बाजी की गई अब सोशल मीडिया पर केट्रीना की मेहंदी सेरिमनी की तस्वीरे जम कर वाइरल हो रही है सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरे सामने आई है जिसे देख कहा जा रहा है कि ये केट्रीना की मेहंदी की तस्वीरे है अपनी मेहंदी सेरिमनी में वो जूम कर नाचते दिख रही है हाला कि ये तस्वीरे एक आड शूट की है जिसे फैंस मेहंदी की तस्वीरे बता कर वाइरल कर रहे है केट्रीना और विकी की शादी में किसी भी फोटोग्रफर को फोटो खीचने की अनुमती नहीं मिली है इतना ही नहीं इस शादी में शरीक होने वाले महमानों को भी फोन ले जाने की अजाज़त नहीं है सोमवार दुपहर से केटरीना के भाई बहन और करीबी दोस्तों का जैपुट पहुचने का सिलसिला जारी है इस शादी में शामल होने के लिए बॉलिवुट के दस बड़े सेलब्रिटीज पहुच रही है विकी केटरीना की शादी में महमानों को लक्शुरी टेंस में ठहराया जाएगा हाला कि इस सुविधा सिर्फ VVIP यानि खास गेस्ट के लिए ही मुहाया होगी बताया गया है कि Wedding Planners ने VVIP Guest के लिए 10 Luxury Trens रखने की योजना बनाई है इन Luxury Trens की एक रात की शुरुवाती कीमत कम से कम 70,000 रुपए तक होती है विकी केटवीना की शादी में शामल होने वाले लोगों को Wedding Planners की तरफ से कोट दिये जाएंगी और इनका पता सिर्फ होटेल के स्टाफ को भी होगा विकी और केटवीना राजिस्तान के सवाई माधुपूर में डेस्टिनेशन वेडिंग कर रही है